बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 110 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 110 देखिए, एक लाख रुपए के बिल पर 40% बट्टा दिया जाए अथवा 36% तथा 4% के दो क्रमागत बट्टे दिए जाए तो दोनों में कितना अंतर होगा ये हमें बताना। इसका कहने का मतलब ये है, बिल कितना आ रखा है आपके पास, एक लाख रुपए का। एक लाख रुपए का बिल आ रखा है, तो इस एक लाख रुपए के बिल के लिए आपको कह रहा है कि एक तो 40% का सीधा सीधा बट्टा दे दे, अथवा हम ऐसा कर सकते हैं 36 तथा 4% के दो क्रमागत बट्टे दे दे, ठीक है। तो दोनों में कितना अंतर होगा ये हमें बताना है। तो देख लेते हैं, पहला वाला क्या है वो हिसाब देखते हैं। एक लाख रुपए है आपके पास, उस पर आपको कह रहा है 40% का बट्टा, तो इसका मतलब 40% का बट्टा दिया तो 60% पर बेचा, तो कितने में बेचा या फिर कितना बिल हुआ, वो वो बिल हो गया आपके साठ हजार रुपए का। सीधा सा हिसाब है। फिर आपको क्या कह रहा है कि इसी पर 36 और 4% के दो क्रमागत बट्टे दिए जाए, तो बिल तो वही है आपके पास एक लाख रुपए का। पहला बट्टा है यहाँ पर 36% का, तो 36% का आपको डिस्काउंट है, तो 100 में से 36% का डिस्काउंट है तो वो कम हो जाएगा, कम हो जाएगा तो ये कितने पर चला जाएगा, 64%। एक और डिस्काउंट है 4% का, तो 100 पर 4% कम हो जाएगा, क्योंकि सक्सेसिव डिस्काउंट है तो ये जो रेट आएगी इस पर 4% कम होगा, तो इस पर 4% कम होगा, इसका मतलब इसका कितना 96% पर बिकेगा, तो ये हो गया 96%। कुछ कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल चार जीरो है तो चार जीरो हमने कैंसिल कर ली। 96 और 64 का हम मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं। 64 है, ये 96 है, 6 का 4 से कितना 24, 6 का 6 से 36 और 9 का 4 से हम देख लें तो 9 का 4 से हो गया कितना, ये भी 36, 72 और ये कितना 74। फिर 9 का 6 से हम देखें तो कितना हुआ चौपन, तो 9 का अगर हम देखें 6 से चौपन, चौपन और ये कितना था आपके पास 7 पड़ा है तो 54 और हम देख लेंगे 7 तो ये हो जाएगा 61, 6144 और ये 0 लग जाएगा, 6144 और ये 0, ये आ गया हमारे पास दूसरा वाला जो डिस्काउंट है, सक्सेसिव डिस्काउंट है, उससे मिलने वाली जो रकम है वो। एक है साठ हजार का बिल, एक है इकसठ हजार चार सौ चालीस रुपए का बिल, तो दोनों का अंतर बताना है, तो देख लेते हैं दोनों में अंतर कितना है। तो देखते हैं दोनों का अंतर, साठ हजार और इकसठ हजार चार सौ चालीस रुपए का अंतर हमको देखना है। तो क्या होगा, सिंपल है, कितना ज़्यादा है इकसठ हजार चार सौ चालीस है, इसका मतलब एक हजार चार सौ चालीस ज़्यादा है, तो एक हजार चार सौ चालीस रुपये हमारा आंसर होगा, जो कि मैं देख सकता हूँ कौन सा ऑप्शन है आपका, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। ये था क्वेश्चन 110। इसी क्वेश्चन 110 के साथ मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं रुक्मिणी पब्लिकेशन की प्लेटफॉर्म बुक के बारे में, जिसमें हमारा चैप्टर चल रहा है profit and loss, जिसका लेवल वन हम देख रहे हैं और उसमें हम देख रहे हैं पार्ट नंबर ट्वेल्व, जिसका एक क्वेश्चन हम कर चुके हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्या कह रहा है अगला सवाल देखिए। अगला प्रश्न है आपके पास, एक शोरूम पर किसी वस्तु का सूची मूल्य दो सौ रुपए है। सूची मूल्य मतलब उसकी एमआरपी। यह बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत के दो क्रमागत बट्टों पर बेची जाती है, तो बताइए इसका विक्रय मूल्य कितना होगा। आराम से बता सकते हैं कैसे। देखिए क्या है, शोरूम पर उसकी एमआरपी दो सौ रुपए, पहला डिस्काउंट ट्वेंटी परसेंट का है, इसका मतलब इसके एटी परसेंट पर बेचेगा। आप चाहो तो ये निकाल लो, जो कि कितना आ रहा है आप देख पा रहे हैं, ये आ जाएगा आपके पास एक सौ साठ रुपए। फिर जो नई एमआरपी आ रही है एक तरह से, या नया सेलिंग प्राइस आ रहा है, उस पर भी एक डिस्काउंट है टेन परसेंट का। फिर एक सौ साठ पर आप दस प्रतिशत का डिस्काउंट लेंगे, या तो ऐसा कर ले, या फिर इसको सॉल्व किए बिना ही जो दूसरा डिस्काउंट है उसको भी इसके साथ ही ले लेते हैं। दस प्रतिशत का डिस्काउंट है, इसका मतलब नब्बे प्रतिशत पर बेच देगा। आपको बताना है कितना आया है ये विक्रय मूल्य है, तो डबल जीरो से ये डबल जीरो और ये डबल जीरो से ये डबल जीरो, आठ का नौ से कर लेते हैं, कितना हो गया ये बहत्तर, और सेवेंटी टू का हम डबल कर लेंगे तो कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर। तो एक सौ चौवालीस रुपये उसका विक्रय मूल्य होगा। तो एक सौ चौवालीस रुपये हम देखें तो नहीं है, चौदह सौ चालीस रुपये है। तो ये रहा होगा ऐसा, दो सौ रुपये की जगह वो दो हजार रुपये होंगे। उससे क्या होगा, यहाँ पर एक जीरो और बढ़ जाएगा, ठीक है, और एक जीरो और बढ़ेगा तो फिर जो दो जीरो हमने काटे हैं वो दो जीरो कटेंगे कौन से, आपके लास्ट वाले, ये दोनों जीरो कट जाएंगे, जिससे एक जीरो हमें भी वहां मिल जाएगा। तो आंसर आ जाएगा चौदह सौ चालीस रुपए, ठीक है। तो ये दो सौ रुपए नहीं दो हजार रुपए रहा होगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन हो गया हमारा कौन सा, सेकंड ऑप्शन। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह देखिए। एक दुकानदार रेडियो के सूची मूल्य पर बीस प्रतिशत बड़ा बट्टा देता है। चलिए, बट्टे के बाद होने वाले मूल्य पर बारह प्रतिशत का बट्टा और दे देता है, वही दो बट्टे हो गए एक तरह से आपके पास। यदि इस रेडियो का विक्रय मूल्य सात सौ चार रुपए हो तो सूची मूल्य क्या रहा होगा। पिछला वाला प्रश्न था वैसा ही है। अभी तक आपको एमआरपी देकर सेलिंग प्राइस पूछ रहा था, इस बार सेलिंग प्राइस दे दी और एमआरपी पूछी है। तो अंकित मूल्य कितना है, मार्क प्राइस कितना हमें नहीं पता, तो जो भी डिस्काउंट मिलेगा मार्क प्राइस अंकित मूल्य पर ही मिलेगा। तो पहला डिस्काउंट क्या है, बीस प्रतिशत का, इसका मतलब इसके अस्सी प्रतिशत पर बेच दिया।
फिर दूसरा डिस्काउंट क्या है, बारह प्रतिशत का, तो अब जो रेट आएगी उसके 88 परसेंट पर बेच दिया, क्योंकि 12 परसेंट तो हमने लेस कर दिया, जो कि फाइनली रेट कितनी आ गई आपके पास, सात सौ चार रुपए। ठीक है, यहाँ तक बस। अब इसको सॉल्व करना है, एमआरपी निकालनी है, निकाल लेते हैं। कैंसिल होने के लिए तो वैसे ये जीरो से ये जीरो कैंसिल होगा, पाँच से ये चला, सॉरी चार से चला जाएगा पच्चीस बार, और ये चार से चला जाएगा कितना, बाईस बार। और भी कैंसिल कर सकते हैं वैसे तो, अभी ये गया पाँच, ये गया ग्यारह, और कुछ कैंसिल हो रहा है नहीं, ठीक है। तो फिर फिर इसको देखते हैं हम, आपको चाहिए मार्क प्राइस, तो seven zero four five twenty five upon में जाएगा एट इंटू कितना, इलेवन। ठीक है, तो कैंसिल करते हैं इसको आठ से, कितनी बार जा रहा है, आठ बार चौसठ, कितना रह गया छः, फिर से गया कितना आठ बार, तो ये गया कितना पूरा ही आठ बार। तो बस हो गया आपका काम। पाँच का आठ से गुणा कितना चालीस, फिर पच्चीस का चार से कितना सौ, और एक जीरो हो गया तो हो गया हजार रुपये। हम देख सकते हैं ऑप्शन हमारा तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए ये था हमारा क्वेश्चन 112। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 113 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 113, देखिए 113 आपको कह रहा है किसी वस्तु को 48 रुपए में बेचने पर 20 प्रतिशत की हानि होती है, इस वस्तु पर 20 प्रतिशत लाभ कमाने के लिए इसका विक्रय मूल्य क्या होगा। चलिए देखते हैं। 20 प्रतिशत की हानि मतलब 80 प्रतिशत में बेच रहा है, और रुपए में कितने पर बेच रहा है, 48 रुपए में। तो 80 प्रतिशत मैंने कह दिया किसके बराबर है, 48 रुपए के बराबर। ठीक है, चलिए इस वस्तु पर 20 प्रतिशत लाभ कमाने के लिए, तो 80 प्रतिशत का मतलब हुआ 48, तो एक प्रतिशत का मतलब क्या हुआ 48 बटा अस्सी। क्या हमें एक प्रतिशत का मान चाहिए? नहीं। 20 प्रतिशत लाभ मतलब 120 प्रतिशत का मान चाहिए, तो 120 का मान निकालना है तो गुणा में कर देंगे 120। कैंसिल हो रहा है, ये गया कितना 6, 12 का 6 से कितना, तो 72, मतलब चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट 114 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 114 आपको, देखिए रवि दस रुपए प्रति दर्जन की दर पर 150 दर्जन पेंसिल खरीदता है। दस रुपए प्रति दर्जन है और कितनी दर्जन खरीद रहा है, 150। ठीक है, यदि वह प्रति पेंसिल, प्रति पेंसिल है, पर पेंसिल की आपको सेलिंग प्राइस दे रखी है 1.20 रुपीज, 1.2 रुपए, तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत जो भी है वो हमें बताना है। एक बात और बोल रहा है कि इस पूरे लेन देन में रवि का उपव्यय सौ रुपए है, मतलब और खर्चा कितना लग रहा है सौ रुपए का। तो हम पहले निकाल लेते हैं क्रय मूल्य।
कॉस्ट प्राइस क्या होगी? 150 दर्जन पेंसिलें खरीदी है, हर दर्जन का क्या भाव है? दस रुपए, तो पंद्रह सौ रुपए तो उसके ऐसे खर्च हो गए। सौ रुपए और खर्च हो रहे हैं किसी अलग तरह से, तो इसका मतलब सौ रुपए और जोड़ लेते हैं इसमें, तो कुल मिलाकर सोलह सौ रुपए उन सभी पेंसिलों का क्रय मूल्य आ चुका है। तो अब सभी पेंसिलों का विक्रय मूल्य भी देख लेते हैं कितना होगा। तो विक्रय मूल्य देखना है सभी पेंसिलों का, तो विक्रय मूल्य क्या होगा देखिए, हर पेंसिल जो है कितने में बेची जा रही है? 1.2 रुपीज में। आप 1.20 लिखे या 1.2 लिखे एक ही बात, 1.2 रुपए में हर एक पेंसिल बेची जा रही है। तो पेंसिल टोटल है कितनी? तो टोटल पेंसिल हमारे पास कितनी है? टोटल पेंसिल होगी 150 दर्जन, तो 150 दर्जन है। हम देख सकते हैं एक दर्जन में 12 होती है, तो टोटल कितनी होगी? 150 इंटू बारह, पंद्रह और बारह का गुणा कर लिया 180, मतलब 1800 पेंसिल है। तो टोटल नंबर ऑफ पेंसिल्स हो गई कितनी? 1800। एक पेंसिल 1.2 रुपए में बिक रही है, तो 1800 पेंसिल कितने में बिकेगी? 1800 से गुणा कर लेंगे, ये हटेगा तो ये कट जाएगा जीरो, क्योंकि नीचे क्या बनेगा 10, फिर जीरो से आप इस जीरो को काट लोगे। तो 12 और 180 का गुणा कर लेते हैं। तो अगर हम देखें 18 और 12 का ही गुणा करना है तो 18 का 10 से 180 होता है, फिर 18 का 2 से करें तो कितना हो गया 36, इसको जोड़ना है 8 और 3 ये कितना 11, ये 216, तो ये आ गया आपके पास 2160 रुपीज। ठीक है, तो क्रय मूल्य आ चुका है आपके पास, विक्रय मूल्य आ चुका है आपके पास। क्या पूछ रहा है आपको, प्रॉफिट या लॉस जो भी है वो। तो क्रय मूल्य कितना है 1600, विक्रय मूल्य कितना है 2160। तो इसका मतलब ये तो तय है कि क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। तो वो प्रॉफिट है कितना, बस वही हमें बताना है। तो देख लेते हैं हम, परसेंटेज प्रॉफिट गुणा में 100 करेंगे, 1600 पर होगा, डबल से ये डबल जीरो हम काट लेंगे क्योंकि क्रय मूल्य 1600 है इसलिए। कितने का है ये 400, 1600 है, ये 2160 है, तो ये हो गया 560 रुपए का आपको क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है। ठीक है, तो देख लेते हैं कितना आ जाएगा। 16 से ये चला गया कितना, 3 बार 48। ठीक है, कितना रह जाएगा फिर ये, फिर 5 बार चला जाएगा 80 होगा, तो 35% का लाभ होगा। इसका मतलब चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट 115 के बारे में। क्या कह रहा है 115, देखिए करीम 20 दर्जन खिलौनों को 375 रुपए प्रति दर्जन की दर से खरीदता है, वह प्रत्येक खिलौने को 33 रुपए की दर से बेचता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा ये हमें बताना है। बहुत ही आसान है। 20 दर्जन खिलौने खरीदेगा और 375 रुपए प्रति दर्जन की दर से खरीदेगा तो खर्चा, उसका खर्चा कितना हो जाएगा? 20 दर्जन खरीदने हैं, एक दर्जन के 375 है तो 20 का 375 से हम कर लेते हैं गुणा, तो 300 का डबल हो गया 600, 75 का डबल होता है 150, तो ये हो गया 750 और जीरो, तो 7500 रुपए हमारे पास आ गए। ठीक है, चलिए विक्रय मूल्य में ये बता रहा है कि हर एक खिलौने को 33 रुपए के हिसाब से बेच रहा है, तो विक्रय मूल्य क्या है उसका? हर एक खिलौने को, तो खिलौने हैं कितने? 20 दर्जन, एक दर्जन में कितने होते हैं? 12, तो ये हो गया 240 खिलौने। हर एक को किस हिसाब से बेच रहा है? 33 रुपए के हिसाब से, तो इसका 33 से हम कर लेंगे गुणा, तो 12 का ये डबल 24 हुआ, 24 और 33 का इधर गुणा करते हैं, 4 का 3 से 12, फिर 4 का 3 से 12 और ये 6 हो गया 18 और एक कितना 19, फिर ये 2 का 3 से 6 और एक कितना 7, तो आ गया 7920। तो हमारे पास क्रय मूल्य आ चुका है, हमारे पास विक्रय मूल्य आ चुका है, हमको सिर्फ और सिर्फ क्या बताना है? परसेंटेज प्रॉफिट बताना है। तो मैं देख सकता हूं क्या होगा प्रॉफिट, 7500 में खरीदा और 7920 में बेच दिया, तो कितने रुपए कमा लिए? रुपए कमा लिए 420 रुपए। किस पर कमा लिए? 7500 पर। प्रतिशत के लिए गुणा में क्या 100, तो ये डबल से ये डबल हमने कैंसिल कर दिया। ठीक है, और भी कैंसिल कर सकते हैं इसको, तो 15 से कर, सॉरी 15 से अगर इसको देखें तो 15 से ये जाएगा 30, फिर रहेगा 12, चलिए 15 से चला जाएगा, 15 से ये गया कितना 5 बार। ठीक है, 15 से इसको करूँ तो 15 से गया पहले 2 बार, कितना 30, फिर कितना बचा 12, फिर हो गया 120, तो फिर 15 से ये चला जाएगा 120 हुआ है तो 8 बार। 28/5 हम कह सकते हैं हमारा परसेंटेज प्रॉफिट होगा, जो कि हो कितना जाएगा 5 से 25 कितना 3, तो फिर कितना 5.6% का आपका प्रॉफिट होगा, जो कि मैं देख सकता हूं ऑप्शन हमारा जो सेकंड है वो बिल्कुल सही होगा। तो सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 116 के बारे में। क्या कह रहा है 116 नंबर आपको, एक बेईमान फल विक्रेता अपने फलों को क्रय मूल्य पर बेचता है, परंतु एक किलोग्राम बाट के स्थान पर 800 ग्राम बाट का ही वो प्रयोग करता है, तो बताइए उसका परसेंटेज प्रॉफिट प्रतिशत लाभ कितना होगा। कर सकते हैं हम इसको, इस तरह के प्रश्न हमने कर भी रखे हैं, कैसे होगा देखिएगा।
मान लेते हैं एक किलोग्राम, जिसको हम कितना बोलते हैं ग्राम में, हजार ग्राम, उस दुकानदार ने अपनी दुकान पर बेचने के लिए और किसी दुकान से खरीदा है, और खरीदा किस हिसाब से है, हजार ग्राम हजार रुपए में खरीदा है। तो मैं देख सकता हूं एक हजार ग्राम एक हजार रुपए में खरीदा तो एक ग्राम एक रुपए का हुआ, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है कि जब वह उसी वस्तु को बेचता है तो ऐसा कहता है कि क्रय मूल्य पर बेच रहा हूं, बिल्कुल सही कह रहा है, बेच तो वो क्रय मूल्य पर ही रहा है, इसका मतलब विक्रय मूल्य भी कितना हो गया, क्रय मूल्य के बराबर, मतलब हजार रुपए के बराबर, जैसा कि हम देख पा रहे हैं। लेकिन वो करता क्या, 800 ग्राम बाट का प्रयोग करता है, तो इसका मतलब हजार ग्राम की जगह उसकी दुकान पर आने वाले कस्टमर को 800 ग्राम ही देता है, और रुपए कितने के ले रहा है, हजार ग्राम के, और कितने ले रहा है, उतना ही जितने में वो खुद लाया है। तो इसका मतलब बेच तो हजार रुपए में रहा है, 800 ग्राम बेच रहा है, ठीक है, जबकि कस्टमर को ऐसा लग रहा है कि हजार ग्राम मांगा और हजार ग्राम ही मिल गया, लेकिन मिला सिर्फ 800 ग्राम ही। तो जिस दुकानदार ने ये धोखा किया उस दुकानदार ने भी तो ये 800 ग्राम किसी और दुकान से खरीदा था। किस रेट में खरीदा था, हजार ग्राम हजार रुपए की रेट से, मतलब एक ग्राम एक रुपए की रेट से। तो उसने भी 800 ग्राम अपनी दुकान के लिए कितने में खरीदा था, 800 रुपए में खरीदा था। तो जो क्रय मूल्य हो गया इस पूरे के पूरे क्वेश्चन में, वो क्रय मूल्य हो गया 800 और विक्रय कितना है 1000। जबकि जो ग्राहक, जो कस्टमर उस दुकानदार की दुकान पर खरीदने आया उसको तो लग रहा है हजार ही क्रय है और हजार ही विक्रय है, लेकिन वास्तव में है क्या, 800 क्रय और हजार विक्रय है। कितना कमाया, 200। कितने पर कमाया, 800 पर। प्रतिशत में कितना कमाया, तो वो कमाया 25%। तो इसका मतलब 25%, तीसरा ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन 117 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 117, देखिए। एक बेईमान व्यापारी अपने सामान को क्रय मूल्य से 44% पर कम पर बेचता है, लेकिन 30% कम क्या करता है, वो भार का प्रयोग करता है, तो उसका लाभ प्रतिशत हानि जो भी है वो क्या होगा। देखिए, क्रय मूल्य से 44% कम पर बेचता है और 30% कम भार का प्रयोग करता है, तो उसको होने वाला प्रतिशत लाभ या हानि क्या होगा ये हमें बताना। चलिए देख लेते हैं। देखिएगा, जैसा कि हमने अभी किया वैसे ही कर सकते हैं इसको भी, ठीक है। 44% कम पर बेचने की बात करता है तो आप सौ रुपए लेकर चले तो भी चलेगा और हजार ग्राम लेकर चले तो भी चल जाएगा। तो हम बात कर लेते हैं, सौ रुपए माना, ठीक है, चौवालीस प्रतिशत कम पर, तो 44% कम कर लें इसमें से, तो कितना हो गया ये 56 हो गया, छप्पन आ गया। कम पर बेचता है तो इसका मतलब ये तो उसका क्रय मूल्य हुआ।
छप्पन रुपए में बेच रहा है तो ये उसका क्या हुआ, विक्रय मूल्य। तो दिख तो रहा है हानि तो हो ही रही है, लेकिन वो तीस प्रतिशत कम भार का प्रयोग करता है। तो छप्पन रुपए में बेच रहा है, अब लग ऐसा रहा है कि सौ रुपए की चीज छप्पन रुपए में बेच रहा है, लेकिन वो क्या कर रहा है, तीस प्रतिशत उसने कम भार का प्रयोग किया। तो सौ रुपए की चीज है, सौ ग्राम ही मान ली हमने, तीस प्रतिशत कम भार का प्रयोग किया, इसका मतलब कितने में बेचा उसने, बेचा तो उसने छप्पन में ही है, लेकिन सौ वाली चीज छप्पन में नहीं बेची, तीस प्रतिशत भार कम कर दिया। इसका मतलब एक ग्राम एक रुपए का, तो तीस प्रतिशत के लिए कितना हो गया, तीस ग्राम हो गया। तो ये सत्तर रुपए जो है ये उसका क्रय मूल्य हो गया। एक्चुअली में ऐसा लग रहा है कि सौ की चीज छप्पन में जा रही है, लेकिन सही में सत्तर की चीज छप्पन में जा रही है। वही जो हमने अभी किया था वहां हजार से किया था, यहाँ सौ से कर रहे हैं, इतना ही फर्क है। तो अब हमको क्या बताना है, लॉस या प्रॉफिट जो भी हो रहा है वो बताना है। तो हम साफ साफ देख सकते हैं सत्तर रुपए की चीज छप्पन रुपए में जा रही है, तो प्रॉफिट की तो बात ही नहीं है, लॉस ही होगा। अब वो लॉस परसेंटेज में कितना है वो हमें बताना है। तो बता देते हैं प्रतिशत हानि कितनी हो रही है, प्रतिशत गुणा में सौ, नीचे क्रय मूल्य कितना सत्तर, ये जीरो से जीरो भी हमने काट दिया। ऊपर क्या आएगा, जितने का लॉस हो रहा है, तो ये 56 है, वो 70 है, तो कितने कम पर जा रहा है, तो हम देख सकते हैं 14 पर, तो ये आ गया 14, ये दो बार गया तो 20% का लॉस हो रहा है, जो कि मैं देख सकता हूं पहला ऑप्शन आपका, सॉरी पहला नहीं तीसरा ऑप्शन आपका सही होगा, क्योंकि पहला तो लाभ बता रहा है जबकि हो हानि रही है। बात करते हैं 118 के बारे में। क्या कह रहा है 118, एक बेईमान व्यापारी एक किलोग्राम के वजन के स्थान पर 900 ग्राम का वजन का प्रयोग करता है, उसका सही लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा ये हमें बताइए, यदि वो क्रय मूल्य से 20% लाभ पर बेचता हो तो। चलिए देख लेते हैं। देखिएगा एक किलोग्राम मतलब हजार ग्राम, ठीक है, हजार ग्राम वो कितने में खरीदता है, मान लेते हैं एक हजार रुपए में खरीदता है, ये उसका क्रय मूल्य, उसकी कॉस्ट प्राइस हो गई। अब वो करता क्या है, 20% लाभ कमाने का कहकर बेचता है। तो कोई वस्तु अगर हजार रुपए में खरीदी गई है, उस पर आप 20% का प्रॉफिट ले रहे हो, तो 1000 का 20% 200 हुआ, तो आप उसको कितने में बेच रहे हो, 1200 रुपए में। ये हो गया 1200 रुपए उसका विक्रय मूल्य, ठीक है। यहां तक 1200 रुपए में बेच कितना रहा है वो, सिर्फ 900 ग्राम, तो 900 ग्राम ही वो बेच रहा है 1200 में, जबकि बेचना उसको 1000 ग्राम चाहिए था। तो हमारे पास विक्रय मूल्य है 1200 और क्रय मूल्य 1000 है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि 900 ग्राम ही तो बिका है, तो 900 ग्राम बिका है तो 900 ग्राम आया कितने में है, 900 ग्राम आया है 900 रुपए में।
ठीक है, तो 900 ग्राम की चीज 1200 में गई तो कितने का फायदा है, 300 का। 300 का फायदा हो रहा है कितने पर, 900 पर। प्रतिशत के लिए गुणा में क्या, 100। डबल से ये डबल गया, ये गया, एक बटा तीन का प्रतिशत में मान देखूं तो 33 से एक बटा तीन प्रतिशत है। इसका मतलब सेकंड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं 119 के बारे में। क्या कह रहा है 119, देखिए एक साइकिल को क्रमशः तीन व्यापारी एक दूसरे से खरीदते हैं। यदि पहले दो व्यापारी 25% लाभ प्राप्त करते हैं और तीसरा इसे 750 रुपए चुकाता है तो ज्ञात कीजिए पहले व्यापारी ने कितने रुपए में इसको खरीदा था। फर्स्ट वाला कितने में खरीदता है पता नहीं, मान लेते हैं फर्स्ट में ही खरीदता है। दूसरे को बेच रहा है 25% के लाभ पर, तो इसका मतलब 125% पर बेच रहा है डेफिनेटली। फिर पहले ने दूसरे को बेचा तो दूसरे ने खरीदा, कितने में खरीदा, इतने में। अब दूसरा तीसरे को बेचेगा 25% के लाभ पर, तो इसका मतलब कितने में, इसके 125%। तो कुल मिलाकर अब तीसरा व्यक्ति खरीद रहा है जो कि कितने में खरीद रहा है, 750 रुपए में। बस आ गया आपका आंसर। ये जा रहा है 5, ये गया 4, ये गया 5 और ये गया 4। 5 का 5 से कर लेते हैं 25, 25 से 75 गया 3 बार तो ये आया 30। फर्स्ट वाला निकालना है, 4 का 4 से 16, तो 30 का हम गुणा कर लेंगे 16 से, 480 रुपए हमारे पास आएंगे, जो कि हमारा सेकंड ऑप्शन दिख रहा है वो बिल्कुल सही होगा। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 119। बात करते हैं 120 के बारे में। क्या कह रहा है 120 नंबर, देखिए एक मशीन निर्माता अपनी मशीन को 20% लाभ पर थोक विक्रेता को बेचता है। थोक विक्रेता इस मशीन को 5% लाभ पर दुकानदार को बेचता है और दुकानदार 12% लाभ पर इस मशीन को किसी ग्राहक को एक सौ इकतालीस पॉइंट एक दो रुपए में बेचता है। तो बताइए मशीन निर्माता का क्रय मूल्य क्या है? बिल्कुल वही है जो अभी प्रश्न था, ठीक है। वहां दो लोग थे या तीन चार लोग दे रखे, इतना ही फर्क है। तो मशीन निर्माता के लिए मूल्य क्या है हमें नहीं पता, मान लेते हैं ए रुपए रहा होगा, ठीक है। तो उसने 20% लाभ कमाया, मतलब 120% पर बेच दिया। किसको? थोक विक्रेता को, होलसेलर को। होलसेलर ने 5% लाभ कमाकर दुकानदार को बेचा, मतलब 105% पर बेच दिया। फिर दुकानदार शॉपकीपर ने किसी कस्टमर को बेचा है 12% के लाभ पर, इसका मतलब इसके 112% पर बेच दिया। कुल मिलाकर लास्ट में एक सौ इकतालीस पॉइंट एक दो रुपए में ये बिकी है। तो इस ए की वैल्यू आपको निकालनी है। निकाल लेते हैं, जो जो कैंसिल हो रहा है उनको करके, तो हम देख सकते हैं ये कैंसिल होगा डेफिनेटली 0 से 0।
और कैंसिल होने के लिए अगर देखें तो ये जा रहा है कितना 21, ये गया 20। और कुछ कैंसिल होने के लिए अगर यहाँ पर तो चार से गया कितना पाँच बार और चार से गया तीन। और कुछ कैंसिल होने के लिए तो यहाँ से हम ये हटा लेते हैं, ये हटेगा तो नीचे सौ लगेगा, तो इस सौ से ये सौ सीधा ही कैंसिल हो गया। चलिए और कुछ यहाँ पर नहीं हो रहा अब, चलिए देखते हैं फिर ए की वैल्यू आपको निकालनी है। तो one four one one two multiply by five zero और नीचे आ जाएगा ये कितना इक्कीस का तीन से कर लेते हैं तो तीन और ये कितना सिक्सटी थ्री हो गया एक तरह से, ठीक है। और ये कितना है एक सौ बारह, बस इतना ही रहा है। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं, हम कैंसिल करते हैं इसको, किससे कैंसिल कर सकते हैं, सात से ये गया कितना नौ, सात से ये गया दो, फिर ये सात से जाएगा कितना एक, फिर कितना रहेगा ये चार, तो ये चला जाएगा फोर्टी टू। चलिए नहीं इससे तो चलिए दो तीन चार छः तीन नौ, ये दो तीन और ये चार, चार चार आठ और ये कितना है नौ, तीन से कर लेते हैं। तीन से गया ये कितना इक्कीस, तीन से ये चला जाएगा, तीन से गया चार बार बारह, कितना हुआ इक्कीस, तो अब चला जाएगा सात, फिर कितनी बार जाएगा बारह है तो फिर चला जाएगा कितना चार, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कितना आ गया आपके पास फोर सेवन फोर, ये ट्वेंटी वन। क्या ये ट्वेंटी वन से अब जाएगा? अगर देखें इसको तो चार चार आठ है और ये कितना है सात, तो सात और आठ अगर हम देखें तो ठीक है। तीन से करते हैं कितना, तीन से गया ये सात, तीन से इसको करें तो एक, फिर कितना हुआ ये सत्रह, तो ये पाँच और फिर ये दो, तो ये कितना आठ। चलिए ठीक है, अब इसको देखें तो कितना आएगा ये वन फिफ्टी एट फिफ्टी अपॉन में कितना है सेवन, और ये वन वन टू गया नहीं है, यहीं पड़ा है। चलिए ये कैलकुलेशन कर लेंगे, जो कि फाइनली आपके कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी हंड्रेड रुपीज़, जो कि हमारा ऑप्शन हम देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ये था हमारा क्वेश्चन क्या वन ट्वेंटी। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी वन की हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.